नीशन नीज में मैं हूँ आपके साथ रुतिक बुलेटिन की शुरुवात करेंगे बिहार विशेश सश्च्रस्त्र पुलिस विदेग कानून बन गया है बिहार विदान सभा के बाद बिहार विदान परिशद से भी विदेग पूर्ण बहुमत से पास हो गया विदान परिशद में विपक्ष के सदस्यों ने विल में आकर हंगामा किया इस दोरान सत्ता पक्ष के सदस्यों से हाथा पाई भी की गई इससे मुख्यमंत्री नितीश कुमार नराज हो गए उन्होंने कहा कि विपक्ष्य के सदस्य सदन में गुंडागर्दी कर रहे हैं, ऐसे सदन नहीं चलता है बिहार विदान परिशद में सश्रस्त्र पुलिस विदहक के पेश होने के बाद विपक्ष्य ने हंगामा शुरू किया RGDMLC सुबोध रहनी ने नितीश सरकार पर गुंड़ाई का रोप लगाया है उन्होंने कहा कि जिस तरीके से मंगलवार को सदन में विपक्ष्य विधायकों को पीटा गया वो निंदनीय है CM नितीश को इस पर ध्यान देना चाहिए उन्होंने CM से अस्तफ़े के भी मांग कर डाली है सदन में नया पुलिस बिल पास होने से पहले RGDMLC रामचंद्रपूर्वे ने नितीश सरकार पर जम कर निशाना साधा उन्होंने कहा कि बिहार सरकार की पुलिस पीपल फ्रेंडली नहीं है और इस बिल के लागू होने के बाद सूबे में पुलिसिया गुंडा राज कायम हो जाएगा मंगलवार को महिला विधायकों के साथ बचसलूकी पर बिहार की पूर्व मुख्यमंत्री राबडी देवी ने गुसा जाहिर किया है उन्होंने अपनी ट्विटर हैंडल के जरीए कहा कि विधान सभा में महिला विधायकों का चीर हरन होता रहा और मुख्यमंत्री नितीश कुमार ध्रितराष्ट रुबन कर देखते रहे बुधवार को बिहार विधान सभा के बजट सत्र के आखरी दिन सूबे के मुख्या नितीश कुमार ने मीडिया से बात की इस दोरान उन्होंने मंगलवार को सदन में पुलिस और विपक्षी विधायकों की बीच हुई भिडंत पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि सदन में विपक्षी ने जो किया वो सदन की मर्यादा के खिलाप था सदन में सबको शांतेपूर्ण तरीके से सवाल पूछने का दिकार है लेकिन विपक्षी विधायकों ने विधानसबाद ध्यक्ष को बंधक बनाने की कोशिश की जो सरासर गलत है वहीं उन्होंने पुलिस और विपक्षी की भिडंत को एक तरफा करार देते हुए कहा कि विपक्षर के विधायकों ने सदन के गरिमा को भंग किया है और ऐसी कोई बाग भी बिहार विधान सभा में मंगलवार को हुई गटना के बाद विपक्ष सरकार पर हमला वर है नीता प्रतिपक्ष तेजस्वी आदव ने मुख्यमंत्री नितीश कुमार पर हमला बोला उन्होंने सदन में हुई गटना का जिम्यदार सियम नितीश को बताते हुए उन्हें चूडियां पहनने की सलह देडा ली तेजस्वी ने कहा कि सदन में हुई गटना निंदनी ए है सदन में पास भी बिहार विशेश सशستर पुलिस विधायक पर उन्होंने कहा यह काला कानून है और इसका खाम्याजा आने वाले दिनों में नितीश कुमार को भी भुगतना पड़ेगा इतना ही नहीं बल्कि तेजस्वी ने कहा कि अगर यह कानून वापस नहीं लिया गया तो वे इसे पूरे कारेकाल के दौरान सदन में नहीं जाएंगे लात घूसे महिलाओं का जिस प्रकार से नितीश कुमार जी ने चीर हरन कराने का काम किया बाल पकर के खुचवाना सारी निकलवाना विधायकों को नितीश कुमार जी के इशारे पर लात घूसे मा बहन की गालिया दे करके जिस प्रकार से पुलीस वालों ने जूतों से मारने का काम किया कितनी भी निंदा की जाए वो कम ही कल मुक्त मंत्री बोल रहे थे आज हमने वो भी जो है वीडियो फेस्बूक पर डाला है कि हमको बोलने ही नहीं दिया गये समय मांगते रहे अब बाद में क्या कह रहे कि हम जो है बहस करना चाहते थे कि सवाल लेकर के पूछना चाहते थे आजाए मैदान में ने तो हातों में चूरिया पहन करके बैटे निरलज कुमार जी को जब शराम लहजा रही नहीं गिया कॉंग्रेस के राष्ट्री ये महासचीव रंदीब सेंग सुर्जेवाला ने बिहार विधान सभा की गटना कर अपर कड़ी निंदा करते हुए कहा कि बिहार सरकार ने विधान सभा में जो किया वो भरत के प्रजातंत्र के इतिहास में कभी नहीं हुआ सुर्जेवाला ने सरकार को ताना शरह बताते हुए नागरिकों से इसके खलाफ आवाज उठाने की अपील की है और महीला विधायकों को घसीटा गया विधायकों को मार मार कर अधमरा कर दिया गया और क्यों क्यों क्योंकि बिहार शशस्तर पुलिस बिल जिससे पुलिस को ये अधिकार दिया जाएगा कि वो किसी भी नागरी को जेल के अंदर डाल दे उसका विरोध प्रजातंत्र में चुने हुए निमाइन बुद्वार को बिहार विधान सभा के बजट सत्र के आखरी दिन विपक्षे विधायकों ने सरकार के खलाव जम कर भडास निकाली आरजडी विधायक सरबजीत ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि जिस तरीके से मंगलवार को विधान सभा में पुलिस ने विपक्षे विधायकों पर हमला किया वो निंदन ये है यही नहीं उन्होंने कहा कि सरकार ने लोकतंत्र की हत्या की है इसलिए वे आने वाले पाँच सालों तक सदन का बहिश्कार करेंगे इसमें संविधान बना लोकतंत्र की गठन हुई तब से यह पहली गठना है कि सदन के अंदर किसी महिलाओं की साड़ी खोल दी जाती है बिधायकों को सदन के अंदर किसी अमेले को लाठी और डंटे से मारा जाता है जूते से मारा जाता है इसलिए हम लोगों निर्ने लिया है कि सदन का बहिसकार होगा और जब तक पटना के DMSP और अधिकारी जिसने महला विधायकों की साड़ी खोला है और विधायकों को जूते से मारा है अगर वह डिशमिस नहीं होता है पूरे पांच बरस तक हम